हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज की वीडियो b.com program वाले स्टूडेंट्स के लिए है। आपके एग्ज़ाम की डेट शीट अनाउंस हो चुकी है। काफ़ी बच्चे सिर्फ रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं कि रिज़ल्ट आएगा तब हम स्टार्ट करेंगे पढ़ना। तो मैं बता दूं, आपका फर्स्ट सेमेस्टर का भी रिज़ल्ट नहीं आया था, लेकिन सेकंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम हुआ है आपका, ये आप अच्छे से जानते हैं। तो मैं आप सभी बच्चों को यही कहना चाहूँगा, सर एग्ज़ाम टाइम पे होना है, ऑफलाइन एग्ज़ाम होना है, तो प्लीज़ अपना टाइम वेस्ट मत करिए। आप जितना ज़्यादा आप सोचते रहेंगे टाइम निकल रहा है, और जो टाइम एक बार निकल जाता है वापस नहीं आता। हम एग्ज़ाम जब होता है ना, तो एग्ज़ाम के टाइम पे आपने सेकंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिया, तो काफ़ी सारे बच्चों ने सोचा कि यार ये गलती नहीं करेंगे कि जल्दी जल्दी पढ़ना, चीज़ें आसान है, आपको पता है कि आप, मुझे पता है आप कर सकते हो, लेकिन सिर्फ टाइम देना पड़ेगा ना आपको। ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते, कर सकते हो, बट टाइम देना पड़ेगा आपको। जैसा आपने पहले प्रॉमिस किया था कि सर एग्ज़ाम के टाइम पे गए होंगे तो मैथ्स स्टेट्स का पेपर दिया आपने, एग्ज़ाम दिया था, यार मैथ्स स्टेट्स का ऐसा गया वैसा गया, जिसका अच्छा गया बहुत अच्छी बात है, कुछ अदर सब्जेक्ट के कि यार पढ़ लेते तो और अच्छा हो जाता। और उस टाइम आपने अपने आप से ये भी प्रॉमिस किया होगा कि हम नेक्स्ट टाइम का जो एग्ज़ाम होगा ना बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ेंगे। बट फिर क्या होता है, ओवर द वीक आप क्या करते हो, फिर वही पोजीशन कंफर्ट जोन में आ जाते हो। तो अच्छे मार्क्स, सक्सेस, कामयाबी तब होगा जब आप कंफर्ट जोन से बाहर निकल जाओगे। आप अभी कंफर्ट जोन में, रिजल्ट आ, पेपर एडमिशन होगा तो करेंगे, रिजल्ट आएगा तो करेंगे। तो सर income tax बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, मैंने स्टार्ट भी करा है, मैं वीडियो भी डाल रहा हूँ लगातार यूट्यूब पे। लेकिन बच्चे जो बहुत बच्चे पढ़ भी रहे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं बहुत सारे बच्चे। तो जो बच्चे पढ़ रहे हैं अच्छी बात है, जो बच्चे नहीं पढ़ रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है, तो पढ़ना शुरू करिए। अब मैं जो बताने जा रहा हूँ दोनों के लिए है। सर income tax में कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का आएगा और कितने नंबर का एग्जाम आएगा, वो सारी बातों पे मैं चर्चा करूंगा। सर income tax आपका रेगुलर कॉलेज हो चाहे आपका कॉरेस्पॉन्डेंस हो या नॉन कॉलेज हो, 75 मार्क्स का एग्जाम होता है, और रेगुलर कॉलेज में मान के चलो 55 का एग्जाम होगा। सर ऐसा क्यों, ऐसा भेदभाव क्यों? रेगुलर कॉलेज के अंदर इंटरनल असाइनमेंट होंगे। सर कुछ चैप्टर हैं जैसे कि बेसिक पार्ट, बेसिक चैप्टर है आपका जो कि मैंने पहले ही करा दिया है, इसमें से 2 से 5 नंबर के आने के चांसेस हैं, चांसेस क्या आते ही हैं। अगले पार्ट की बात करें तो residential status, residential status sir ये कितने मार्क्स का आएगा हमारे एग्जाम में? रेजिडेंशियल स्टेटस सर आपका सिक्स टू टेन मार्क्स का आता है, आप सिक्स मान का मार्क्स का मान सकते हैं। तो अब मैं देखो एग्जाम का डेट भी आ गया, एग्जाम के मार्क्स भी बता रहा हूँ, आप तो पढ़ ही लोगे आप। अगला चैप्टर हमारा सैलरी। सर सैलरी बहुत बड़ा चैप्टर है, मैंने स्टार्ट कर दिया है, यूट्यूब पे भी वीडियो मैं डाल रहा हूँ। ये 15 मार्क्स का चैप्टर है।
ठीक है। सैलरी के बाद अगला चैप्टर आता है सर हाउस प्रॉपर्टी, ये दस नंबर का चैप्टर है। हाउस प्रॉपर्टी के बाद आता है कैपिटल गेन सीजी। सर जो कैपिटल गेन है ना ये भी आपका दस नंबर का चैप्टर है। इसके बाद आता है सर डिडक्शन। मैं मोटे मोटे चैप्टर बता रहा हूं आपको, ये चैप्टर सिक्स मार्क्स का है सर। इसके बाद आपका आता है कुछ chapter setup and carry forward, और एक आता है क्लबिंग, क्लबिंग ऑफ इनकम। ये दोनों चैप्टर आप मान के चलो सिक्स मार्क्स का है सर। एक पीजीबीपी है, उसमें डेप्रीशिएशन के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पीजीबीपी सर नाम बड़ा खतरनाक बता रहे हो आप तो। Profit gain business and profession, honours में तो बड़ा क्वेश्चन सवाल बनता है, लेकिन program में एक छः नंबर का क्वेश्चन बनता है। तो आप देखेंगे छः दो आठ, छः चौदह, चौदह और आपका चौबीस, दस चौंतीस, चौंतीस और पंद्रह पचास मान लीजिए, पचास और छः छप्पन, छप्पन और छः, छप्पन और छः बासठ, और जो बाकी के नंबर बच गए आपके वो कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जैसे एग्रीकल्चर सर, और कौन सा चैप्टर है, कुछ बीच में मिसलेनियस एग्जेम्प्टेड इनकम, तो सात आठ नंबर का वहां से पेपर बनेगा अल्टीमेटली। तो आपका जो पेपर डिजाइन होगा इस फॉर्मेट पे डिजाइन होगा, आपके ऑप्शन में भी क्वेश्चंस मिलेंगे। सर income tax प्रैक्टिकल है या थ्योरेटिकल, टफ है या आसान है? देखिए आप पढ़ेंगे तो जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो बोल रहे हैं सर income tax तो इजीली समझ में आ रहा है, लेकिन एंड टाइम पे आप इसे नहीं कर सकते। आपको थ्योरी भी आना चाहिए तभी आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन को कर पाओगे। और मजे की बात यह है कि income tax अभी नहीं, आगे भी पढ़ना पड़ेगा। सेमेस्टर चार में भी आपका पर्सनल टैक्स प्लानिंग आएगा। तो आप सभी बच्चों को मैं कह रहा हूं कि अभी अलर्ट हो जाइए। अगर अभी income tax आपने नहीं पढ़ा तो सेमेस्टर चार के अंदर पर्सनल टैक्स प्लानिंग है, वहां परेशान होंगे। सेमेस्टर पांच के अंदर कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग है, वहां परेशान होंगे। तो बेटर है कि बाद में परेशान होने से अच्छा है कि अभी पढ़ लें। तो अब तो आपका सिलेबस भी रिबिल हो गया है, सब्जेक्ट्स भी सारा मैंने बता, सब्जेक्ट बाकी सब्जेक्ट की मैं बात नहीं कर रहा अभी आपका, फिलहाल मैं सिर्फ income tax की बात कर रहा हूँ। सर बुक्स बता दीजिए, कुछ और हमें टिप्स दे दीजिए तो बेटर रहेगा। देखिए मैं जितने भी क्वेश्चंस करवाता हूँ बच्चे नोट्स मांगते हैं, तो बुक्स जो है ना वो है जे आर जे आर कह रहे Girish Ahuja, डॉक्टर गिरीश आहूजा।
और बाकी मैं शिवदास, शिवदास का टेन ईयर ये मैं प्रेफर करता हूँ और मैं करवाता हूँ। शिवदास का टेन ईयर मैं ही लिखता हूँ। जैसे आप देखेंगे कि जितने भी मैक्सिमम जो टेन ईयर है कॉमर्स के प्रैक्टिकल वाले वो मैं लिखता हूँ, आप देख पा रहे होंगे। और जिन बच्चों ने टेन ईयर लिया होगा उसके अंदर मेरी वीडियोस भी मिल जाएगी आपको। तो बेसिकली ये मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको कि मैं शिवदास का, क्योंकि सारे चार्ट, सारे फॉर्मेट शॉर्ट फॉर्म में पूरे दस पेज के चैप्टर को एक पेज में कन्वर्ट करना, समरी वाइज बना के देना, तो वो मैंने इस शिवदास के टेन ईयर में कर रखा है। बाकी बुक के अंदर भी मिल जाएगा बुक, तो मैं दोनों से ही क्वेश्चन कराता हूँ ताकि आपका एक पॉइंट भी रह ना जाए। सिलेबस बड़ा है, मेरी कोशिश है कि आपको जल्दी से जल्दी कराया जाए। जो बच्चे यूट्यूब पे हैं उनको भी मैं पूरा सिलेबस कराऊंगा और जो बच्चे मेरे से लाइव पढ़ रहे हैं एप्लीकेशन पे उनको भी पढ़ाऊंगा। प्राइसिंग आप वीडियो देखते हो वहाँ डिस्क्रिप्शन में सारे मिल जाता है। प्राइसिंग इतने ज़्यादा नहीं होती मेरे कोर्सेज के। मेरा कोशिश है कि हर बच्चा पढ़े। और एक चीज़ और, अगर कोई बच्चा, कोई भी स्टूडेंट ऐसा लगता है कि उसे क्लास लाइव लेना है, उसे हेल्प की ज़रूरत है, तो डेफिनेटली मैं आप लोगों के साथ हूँ। आप उस बच्चे को डेफिनेटली नंबर दीजिए और बात करवाइए, हम उसको फ्री में पढ़ाएंगे, हम उससे चार्जेस नहीं लेंगे। यूट्यूब पे तो ऑल्दो फ्री में है ही है, लेकिन कुछ बच्चा पूछ बोल सोचता है सर मैं पढ़ना चाहता हूँ, मेरे कुछ डाउट्स आते हैं, मैं पूछ नहीं सकता, तो मैं ज़रूर एप्लीकेशन पे भी उनको एक्सेस दिलवाऊंगा। मैं जो बच्चे जेन्युइनली, बाकी मेरी फ़ीस इतनी रख रखी है मैंने, मैं नहीं कहता कि बहुत कम है और मैं ये भी नहीं कहता बहुत ज़्यादा है, वो बच्चों के हिसाब से डिपेंड करता है क्या पॉकेट में मनी है उस पर डिपेंड करता है मेरी फ़ीस कितनी है। बाकी मैंने कोशिश यही करी है कि हर बच्चा जितने भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में या भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी में हो, income tax पढ़ रहा हो, तो डेफिनेटली वो ऐसे अफोर्डेबल प्राइस पे पढ़े जिससे कि अच्छे मार्क्स भी ला पाए और सारी चीज़ें बिल्कुल रिवाइज न्यू कंटेंट भी पढ़ पाए। तो बस यही बताना था, पढ़ना स्टार्ट कर दो, रुकना नहीं है। तो मिलते हैं हम किसी और नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।